हेलो फ्रेंड्स, मैं फरीदा, आप देख रहे हैं samajkikhabre hindi TV news. आइए देखते हैं आज की बड़ी खबरें।
उज्जैन से भाजपा विधायक मोहन यादव मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री होंगे। भाजपा नेता मोहन यादव मध्य प्रदेश के 19वें मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। एक बड़ा आश्चर्य करते हुए भाजपा ने 11 दिसंबर को उज्जैन दक्षिण दक्षिण विधायक डॉ मोहन यादव को चुना, अपने विधायक दल के नेता और मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री के रूप में। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी से आने वाले श्री यादव के अलावा नई भाजपा सरकार में दो डिप्टी सीएम भी होंगे। मल्हारगढ़ विधायक जगदीश देवड़ा, एक दलित, और रीवा विधायक राजेंद्र शुक्ला, एक ब्राह्मण। राज्य की आबादी में ओबीसी की आबादी लगभग बयासी परसेंट है, जबकि अनुसूचित जाति के लगभग सत्रह सौ परसेंट लोग हैं। नरेंद्र सिंह तोमर, जिन्होंने हाल ही में विधानसभा चुनावों में अपनी जीत के बाद केंद्रीय कैबिनेट मंत्री और संसद सदस्य के पद से इस्तीफा दे दिया था, को चुना गया है अगले विधानसभा अध्यक्ष। राज्य के 19वें मुख्यमंत्री बनने के लिए तैयार श्री यादव का नाम भोपाल में भाजपा विधायक दल की बैठक में निवर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा प्रस्तावित किया गया था और श्री तोमर, कैलाश विजयवर्गीय और प्रहलाद सिंह सहित पार्टी के वरिष्ठ नेताओं और विधायकों ने इसका समर्थन किया था। पटेल एम्प्र बीजेपी अध्यक्ष वी डी शर्मा ने कहा, यह निर्णय भाजपा के केंद्रीय पर्यवेक्षकों हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर, पार्टी के ओबीसी मोर्चा के प्रमुख के लक्ष्मण और पार्टी की राष्ट्रीय सचिव आशा लाकड़ा की उपस्थिति में लिया गया। घोषणा के बाद श्री यादव अन्य वरिष्ठ नेताओं के साथ राज्य के राज्यपाल मंगू भाई पटेल से मिले और सरकार बनाने का दावा पेश किया। श्री चौहान ने राज्यपाल को अपना इस्तीफा भी सौंप दिया। शपथ ग्रहण समारोह 13 दिसंबर या उसके बाद होने की उम्मीद है, जब छत्तीसगढ़ के नवनिर्वाचित सीएम विष्णुदेव साय शपथ लेंगे। एमपी बीजेपी प्रवक्ता पंकज चतुर्वेदी ने कहा कि अंतिम तारीख प्रधानमंत्री की पुष्टि के आधार पर तय की जाएगी। उज्जैन दक्षिण से तीन बार के विधायक श्री यादव मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में श्री चौहान की जगह लेंगे, जो दिसंबर 2018 से मार्च 2020 तक 15 महीने की अवधि को छोड़कर 2005 से शीर्ष पद पर हैं, जब कांग्रेस सत्ता में थी। राज्य में हाल के राज्य विधानसभा चुनावों में श्री यादव ने अपनी उज्जैन दक्षिण सीट से बारह हजार सौ इक्यालीस वोटों से जीत हासिल की। उन्होंने 2013 में पहली बार विधानसभा सीट जीती थी और 2018 में भी इसे बरकरार रखा। वह वर्तमान में श्री चौहान की मौजूदा सरकार में उच्च शिक्षा विभाग संभाल रहे थे और उन्होंने कैबिनेट मंत्री के पद पर 2011 से 2013 तक मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य किया है।
जहां श्री यादव और श्री देवड़ा मालवा निमाड़ क्षेत्र से हैं, वहीं श्री शुक्ला विंध्य क्षेत्र से हैं। हाल के राज्य चुनावों में भाजपा ने मालवा निमाड़ में छिहत्तर में से 45 सीटें जीतीं। 2018 में 28 से अपनी संख्या में सुधार किया। भाजपा ने 30 में से 25 सीटें जीतकर एक बार फिर विंध्य क्षेत्र में अपना परचम लहराया। श्री देवड़ा और श्री शुक्ला निवर्तमान सरकार में भी महत्वपूर्ण विभागों के मंत्री थे। घोषणा के बाद मीडिया से बात करते हुए श्री यादव ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे डॉट पी नड्डा को धन्यवाद दिया। उन्होंने श्री चौहान एवं सांसद को भी धन्यवाद दिया। बीजेपी अध्यक्ष वी डी शर्मा अन्य राज्य नेताओं में शामिल थे। मेरे जैसे छोटे कार्यकर्ता को इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी गई है, ये सिर्फ बीजेपी में ही संभव है। यही बीजेपी का चरित्र है, उन्होंने कहा। मुझे विधायक दल का नेता चुनने के लिए मैं पार्टी को धन्यवाद देता हूं। श्री यादव ने कहा, हम पीएम मोदी जी और शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा शुरू किए गए विकास कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। भाजपा के चुनाव प्रचार के नारे एमपी के मन में मोदी, मोदी के मन में एमपी को दोहराते हुए श्री यादव ने कहा कि नई सरकार प्रधानमंत्री के सपने के अनुरूप काम करेगी। इस फैसले से कई दिनों से चल रही उन अटकलों पर भी विराम लग गया है जो सीएम पद के लिए बीजेपी की पसंद के तौर पर चल रही थीं। जिन लोगों के नामों की अटकलें लगाई जा रही थीं, उनमें श्री चौहान, श्री तोमर, श्री पटेल, श्री शर्मा, श्री विजयवर्गीय और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया शामिल थे। बाद में शाम को श्री यादव ने यह भी कहा कि उनका नाम सुनकर उन्हें भी आश्चर्य हुआ। समाचार एजेंसी एएनआई से बात करते हुए उन्होंने कहा, मैं पिछली पंक्ति में बैठा अपना काम कर रहा था और अचानक मेरा नाम सामने आया। श्री चौहान ने एक्स में जाते हुए श्री यादव, श्री देवड़ा, श्री शुक्ला और श्री तोमर को उनकी नियुक्ति पर बधाई दी। मुझे विश्वास है कि आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल मार्गदर्शन में आप मध्य प्रदेश को प्रगति और विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे और जन कल्याण के क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित करेंगे। इस नई जिम्मेदारी के लिए बहुत बहुत बधाई एवं शुभकामनाएं, श्री चौहान ने श्री यादव को बधाई देते हुए कहा।
क्या आप भी एक पत्रकार हैं या शुरू करना चाहते हैं अपना करियर मीडिया फील्ड में? क्या आप में जुनून है समस्याओं को उजागर करने का? क्या आप में जज्बा है लोगों को न्याय दिलाने का? तो आज ही जुड़िए देश के तेजी से बढ़ते news network right to information samajkikhabre news agency के साथ। राइट टू इन्फॉर्मेशन samajkikhabre न्यूज एजेंसी एक नेशनल हिंदी चैनल है। हमारे टीम में 100 से ज़्यादा रिपोर्टर्स काम कर रहे हैं। आप भी जुड़िए राइट टू इन्फॉर्मेशन samajkikhabre न्यूज़ एजेंसी के साथ और बनाइए पत्रकारिता में अपना सफल करियर।